सत्ता वर्ग क्या कहते हैं, वो अपना मद में चूर होके बैठा हुआ है। उसे पता नहीं कि देश का किसान जो आम जनता को रोटी देती है उसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए। एक कैदी के साथ भी वैसा व्यवहार दुनिया में नहीं होता है। इसलिए आपने देखा रिहाना थनबर्ग और इन लोगों ने जब ट्वीट किया तब इन्हें पता चला कि पूरी दुनिया में मेरी बेइज्जती हो रही है, तब वो कील उखाड़ना शुरू किया। ऐसे बारह ब्रैकेट बनाए थे डराने के लिए कि डर के किसान आंदोलन समाप्त हो जाएगा। दुनिया का कोई आंदोलन डर से समाप्त नहीं हुआ है, अपने मांगों को लेकर ही समाप्त होता है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे किसान के द्वारा लगातार आप देख रहे थे पूरे भारत में ज़बरदस्त आंदोलन किया जा रहा है। इसी बीच कल 6 तारीख के दिन चक्का जाम का ऐलान किया गया है। हालांकि अभी इंटरमीडिएट की परीक्षा चल रही है, इसके लेकर भी कहीं ना कहीं छात्रों को परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि कल जो है कल जो ऐलान किया गया है चक्का जाम का, इसी के लेके वामपंथी दल के तमाम नेता यहाँ बैठक किए हैं और उन विद्यार्थियों के लिए किस प्रकार से इन लोग सुविधा देंगे, क्या निर्णय लिए, उनके बारे में जानकारी हमारे सीपीएम के नेता है। क्या सर, कल किस प्रकार से आप लोग इस आंदोलन को करेंगे?
आप जानते हैं कि देश में किसानों के एक तबके का आंदोलन को कह के जाना जाता है और ये बहत्तर दिन तिहत्तर दिन बीत चुका है। अभी तक सरकार को ये समझ में नहीं आई है कि आंदोलन पूरे देश के किसानों का है। उसी समझ को हम लोग कायम करने के लिए कल हम लोग रास्ता रोको अभियान किया है और पूरे जगह पर स्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे को जाम किया जाएगा। अब जब जब बात है, हम किसी को परेशानी में जाम कर नहीं पड़ना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारा सपोर्ट भी वहाँ तक मालूम हो, सरकार भी जाने और हमारे संगठन के लोग भी जाने कि हम अकेले नहीं हैं, हमारे साथ पूरे देश के किसान हैं जो बॉर्डर पर इतनी मेहनत कर रहे हैं और इतने दिनों से बैठे हुए हैं। उन्हें हम संदेश देना चाहते हैं। सिर्फ ऐसा नहीं कि बहुत भारी बंद करके हम कोई ऐसा क्रियाकलाप नहीं कर रहे हैं कि सरकार के कन्फ्रंटेशन में जाएंगे। इसलिए परीक्षाओं को में जो विद्यार्थी बाधित हो सकती थी, जिनकी परीक्षा, उसको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने बारह से तीन जो बंद का कार्यक्रम था, उस समय एक सीटिंग टूटती थी, दूसरी सीटिंग शुरू होती थी, इसलिए हमने आंदोलन को बढ़ाकर दो से तीन बजे कर दिया है, एक घंटे का। इसलिए साथी, यही आंदोलन का मुख्य उद्देश्य है, एकजुटता का इजहार करना।
लेकिन एक सवाल है सर, देख रहे थे दिल्ली में किस तरह के किसानों को रोकने के लिए ब्रैकेटिंग किया गया, क्या कुछ कहेंगे उसके लेके आप?
सत्ता वर्ग क्या कहते हैं, वो अपना मद में चूर होके बैठा हुआ है, उसे पता नहीं कि देश का किसान जो आम जनता को रोटी देती है उसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए। एक कैदी के साथ भी वैसा व्यवहार दुनिया में नहीं होता है। इसलिए आपने देखा रिहाना थनबर्ग और इन लोगों ने जब ट्वीट किया तब इन्हें पता चला कि पूरी दुनिया में मेरी बेइज्जती हो रही है, तब वो कील उखाड़ना शुरू किया। ऐसे बारह ब्रिकेट बनाए थे डराने के लिए कि डर के किसान आंदोलन समाप्त हो जाएगा। दुनिया का कोई आंदोलन डर से समाप्त नहीं हुआ है, अपने मांगों को लेकर ही समाप्त होता है। यही कहना है।
तो आप देख रहे थे इनके द्वारा क्या कुछ कहा है। हालांकि जो स्टूडेंट है उनका भी इन लोगों ने ख्याल रखा। अब हमारे तब माले के नेता है, क्या कुछ कहेंगे भोला जी, आप लोग किस प्रकार से आंदोलन कर, करेंगे,
एक तो देश के अंदर अंग्रेज़ों के दलाल और गोडसे के औलाद की सरकार चल रही है और ये दोनों मिलकर के देश के सत्ता के नशे में चूर होकर किसान विरोधी तीन काला कानून लाकर किसानों को गुलाम बनाना चाहते हैं। अखिल भारतीय किसान संघर्ष समय समन्वय समिति पूरे राष्ट्रीय स्तर पर चक्का जाम का निर्णय लिया। bihar के अंदर हम लोग उसके एक धड़े हैं, bihar के अंदर भी हम चक्का जाम करेंगे, लेकिन इसी बीच इंटरमीडिएट की परीक्षा चल रही है। हम उन तमाम छात्रों को किसी तरह के परेशानी नहीं हो, इसलिए हमने उसमें संशोधन करके खास करके bihar के अंदर Nawada में हम दो बजे से एक बजे तक के हम चक्का जाम का कार्य, दो बजे से तीन बजे तक का हम चक्का जाम के कार्यक्रम को सफलीभूत करेंगे। हम उस पर कड़ाई से सड़क जाम में जाएंगे।
क्या करेंगे कल, किस प्रकार से बच्चा लोग को सुविधा देंगे आप लोग?
हम लोग <clears throat> ये परीक्षा के ख्याल को रखते हुए हम प्रोग्राम को चेंज किए हैं। बारह बजे से तीन बजे तक जो था, तो फर्स्ट सीटिंग ख़त्म हो जाए और दूसरी सीटिंग जब चालू होगी तब हम लोग प्रतिकारात्मक तौर पर चक्का जाम करेंगे। तो विद्यार्थियों को हम लोग किसी तरह से कोई बाधा नहीं पहुंचाने का काम करेंगे।
तो आप देख रहे थे यहाँ पर तमाम लोग जो बैठे हुए हैं, इन्होंने साफ तौर पर एक ऐलान कर दिया है कि जो भी इंटर की परीक्षा दे रहे हैं उनके लिए ये बिल्कुल ही पूरी तरह से सुविधा का प्रबंध किए हैं। इन्होंने जो टाइम था उस टाइम को भी बदल दिया। इन्होंने साफ तौर पे कहा है कि आंदोलन करना हम लोग की कर्तव्य है, ये आंदोलन जारी रखेंगे, क्योंकि जिस पर बात कहीं ना कहीं इन लोग आंदोलन को लेकर जो निर्णय लिए थे कि चक्का जाम रहेगा छः तारीख को फरवरी में, ये आंदोलन अब इन लोग का सक्सेसफुल रहेगा, क्योंकि ये इन्होंने साफ तौर पे जो स्टूडेंट जिला के तमाम लोग News4Nation से लगातार कॉल कर रहे थे, वो जानने की कोशिश कर रहे थे कि कल क्या रहेगा, क्योंकि यहाँ काफ़ी लोग परीक्षा देने आए हैं, यहाँ पर सेंटर बनी है और लोगों के मन में ये पता कर रहे थे कि कल लोगों को जाम की समस्या मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी। तो आपको बता देते कल बिल्कुल ही Nawada में जो भी इंटर के विद्यार्थी परीक्षा देने अपने निर्धारित समय थे वो परीक्षा हॉल में प्रवेश कर सकेंगे। Nawada से News4Nation के अमन की रिपोर्ट।